नमस्कार दोस्तों, चांदी के बर्तन और चांदी के जेवर घर पर आसानी से कैसे साफ़ करें तो उसका वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ। मेरे सारे tips and ट्रिक वाले वीडियो हैं जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, मेरे खुद के ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। और जब मुझे इसका अच्छा रिज़ल्ट मिलता है तो ही ये वीडियोस मैं बनाती हूँ। बस मेरी वीडियो बनाने का यही मकसद होता है कि आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या आपकी भी चांदी इस तरह काली पड़ जाती है? घर में चांदी की लाई हुई चीज़ें शुभ मानी जाती हैं, लेकिन कभी-कभी ये चांदी जो है काली पड़ जाती हैं और हम सब परेशान हो जाते हैं कि इन्हें कैसे साफ़ करें। काफ़ी बार रगड़ने के बाद भी ये साफ़ नहीं होती है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ ऐसा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ, मात्र पाँच मिनट में ही आपकी जो चांदी है एकदम चमचमा उठेगी। सबसे पहले हमें पतीला लेना है, जिसे मैंने गैस पर रख दिया है। इसमें हम लगभग दो गिलास के करीब पानी डालेंगे। अगर ज़्यादा चीज़ें हैं तो ज़्यादा पानी डालेंगे ताकि जो सामान है वो आसानी से पानी में डूब जाए। अब गैस को ऑन कर देंगे। इतना ही पानी हमें चाहिए। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम हम हाई रखेंगे क्योंकि हमें पानी उबालना है बहुत अच्छे से। सबसे पहले इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। घर पर जो खाने का मीठा सोडा होता है ना, बस वही हमें इसमें ऐड कर देना है। अब हम इसमें पायल डाल देंगे। आपके पास जितनी भी चांदी की सामान है आप इस तरह से डाल सकते हैं। यहाँ मैंने दो पायल ऐड कर दिया है। अब इसे चम्मच से हिला देंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से रिएक्शन कर रहा है। लगभग दो मिनट तक गैस ऑन रखेंगे और जब हम गैस ऑफ करेंगे तो पानी का कलर चेंज हो जाएगा। जो कालापन था चांदी के ऊपर, जो एक परत लगी हुई थी चांदी के ऊपर, वो सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा। तो झाग काली शुरू होने लगी है। इसमें ज़्यादा घिसाई करने की भी ज़रूरत नहीं है। कुछ लोगों को डर रहता है कि घिसेंगे तो चांदी ख़राब ना हो जाए। वैसे मेटल कभी हाथ से या ब्रश से घिसने से ख़राब नहीं होती है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। झाग काफ़ी गंदी हो गई है। जब तक पानी नॉर्मल ना हो जाए इस पायल को पानी के अंदर पड़े रहने देंगे। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ सिरका यानी कि विनेगर और इसको अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए पायल कितनी क्लीन हो गई है, कितनी ज़्यादा गंदी थी ये पायल। अभी हम इसको और भी ज़्यादा चमकाने वाले हैं। हम ले लेंगे थोड़ा सा कोलगेट और ब्रश से रगड़ लेंगे।
ब्रश से आगे पीछे दोनों तरफ साफ कर लेंगे। जहाँ पर थोड़ी ज़्यादा गंदगी हो वहाँ पर ब्रश से रगड़ दीजिए। ब्रश से पायल बहुत अच्छी तरीके से साफ़ हो जाती है। और पायल के पिछले हिस्से को भी साफ़ कीजिएगा, क्योंकि वो स्किन से टच होता रहता है, जिससे वो हिस्सा ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो मैंने दोनों हिस्सों को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है ब्रश की सहायता से। अब मैं इसको नॉर्मल पानी से धुल कर दिखाती हूँ कि हमें कितना अच्छा रिजल्ट मिला है। तो ये देखिए, एकदम नई हो गई है पायल, एकदम सुंदर, एकदम से साफ़ हो गई है। पायल पर जो एक परत जम गई थी काली सी, उसे विनेगर और कोलगेट ने बहुत ही अच्छी तरह से काट दिया है। विश्वास मानिए, एक बार ये मेथड ज़रूर अप्लाई करेंगे तो चांदी के जेवर हो या पायल हो एकदम चमचमा उठेंगे। और चांदी की चैन भी आपकी इसी तरह से साफ़ हो जाएगी। चैन को भी आप इसी तरह अच्छे से पॉलिश कर सकते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से चमक रही है ये पायल। तो लग रही है ना बिल्कुल नई बाजार जैसी। आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा कि ये वही गंदी सी पायल है जो बिल्कुल चमक गई है। तो है ना ये बिल्कुल कमाल का आइडिया, घर पर बैठे बिना मेहनत के, बिना बाजार जाए, बिना रुपए लगाए आप चांदी को चमका सकते हैं। आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आएगा। और वीडियो पसंद आया है तो फटाफट शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही लाजवाब tips एंड ट्रिक के लिए।